Hello everyone, welcome back to Asbiology. तो आज के इस वीडियो में अपन डिस्कस करने वाले हैं राजस्थान स्टेट के जो रिवाइज शेड्यूल है वो उसके ऊपर डिस्कस करेंगे अपन, कंप्लीट डिटेल के मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर करें, प्लस वीडियो को लाइक कर देना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि आने वाली हर एक लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो जैसे कि आपको पता है कि मैंने पीछे की वीडियो में आपको बताया था कि जो राजस्थान स्टेट है, क्योंकि एमसीसी का सेकंड राउंड में थोड़ा सा डिले हुई हुई थी, तो मैंने आपको बताया था कि राजस्थान स्टेट या फिर बाकी स्टेट है वो भी उनका सेकंड राउंड जो है थोड़ा डिले होगा। तो डिले हुआ भी है और उसका शेड्यूल जो है अब रीशेड्यूल हुआ है, तो उसकी कंप्लीट डिटेल मैं आपको बताऊंगा जिससे कि आपको स्क्रीन पर दिख रही है। तो चलो मैं बताता हूं आपको स्टेप बाय स्टेप, बाकी आपको स्क्रीन पर दिख ही रहा है तो आप वहां से पहुंच करके भी उसको देख सकते हो। तो इसकी जो राजस्थान स्टेट की जो प्रोविजनल मेरिट लिस्ट है वो 17 नवंबर 2022 को रिलीज की जाएगी और जो सीट मैट्रिक्स है वो 19 नवंबर 2022 को रिलीज होगी। अब ये दो दिन का गैप इसलिए आया है क्योंकि जो ऑल इंडिया कोटे की, ऑल इंडिया कोटा यानी कि एमसीसी की जो फर्स्ट राउंड के, सॉरी सेकंड राउंड की जो सीट जिनको मिल चुकी है तो वो क्या करेंगे, उनकी जो सीट है वो ऑल इंडिया कोटे की तरफ से है, तो स्टेट के अंदर वो सीटें वैकेंट हो जाएंगी। जो स्टेट में उनको उनको मिली है वो हट जाएगी वहाँ से, इसलिए वो 18 तारीख को ये सब होना है। जो सीट लिस्ट एमसीसी की तरफ से रिवाइज करवा के स्टेट को दी जाएगी 18 तारीख को, इसलिए ही ये जो स्टेट की जो मेरिट लिस्ट है वो सीट मैट्रिक्स है वो 19 को आपको अवेलेबल करवाई जाएगी। तो आपको कारण समझ आ गया कि ये 19 का दो दिन का गैप किस लिए आया है। तो इसकी जो रजिस्ट्रेशन फीस होगी वो अलॉटमेंट के टाइम पे ही आपको देनी होगी, जहां पर आप, मैं आगे आपको बताऊंगा सारी डिटेल, ठीक है। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो आपका होगा वो 22 नवंबर 2022 को होगा और ये डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन राजस्थान में होगा कहां पर, तो मैं आपको बता देता हूं, इसका एड्रेस भी आपको बता देता हूं। तो आर यू एच एस जो डेंटल कॉलेज है, R U H S college of dental science, जो कि सुभाष नगर टीबी हॉस्पिटल जो है ना उसके पास में है जयपुर के अंदर, तो वहाँ पर आपको अपना डॉक्यूमेंट जो है वेरिफिकेशन करवाना होगा। अब डिसेबिलिटी जो सर्टिफिकेट है उसका वेरिफिकेशन भी 22 नवंबर को वहीं पर होगा, क्योंकि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो डिसेबिलिटी वालों का भी वहीं पर होगा, ठीक है। तो सीट अलॉटमेंट जो है इसका 23 नवंबर 2022 को रिलीज होगा। राजस्थान स्टेट का सीट अलॉटमेंट 22 नवंबर को रिलीज किया जाएगा, सॉरी 23 नवंबर को जो है रिलीज किया जाएगा, जैसे कि आपको डिटेल ऊपर दिख रही है। ज्वाइनिंग आपकी होगी वो 24 नवंबर 2022 को होगी, 10 बजे से लेके 5 बजे तक यहाँ पर आपकी ज्वाइनिंग हो पाएगी 24 ऑफ नवंबर को। मॉपअप राउंड का सीट अलॉटमेंट जो है वो ऑफलाइन होगा, जो कि आपको बता दिया जाएगा, जिस भी कॉलेज के अंदर सीट वैकेंट रहेगी तो वो वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा। अब नेक्स्ट बात करते हैं कि अगर किसी कैंडिडेट को स्टेट कोटे की भी सीट मिली है और ऑल इंडिया कोटे दोनों से ही अगर सीट मिली है फर्स्ट राउंड में, तो वो उनको करना क्या होगा कि उनको फर्स्ट राउंड के जो ऑल इंडिया कोटे की सीट है वो ले लेनी चाहिए, क्योंकि अगर वो स्टेट के भरोसे बैठा रहता है, राजस्थान स्टेट की अगर अपन बात कर रहे हैं तो ऑब्वियसली सी बात है राजस्थान के बारे में ही बताऊंगा। तो सेकंड राउंड में क्योंकि राजस्थान स्टेट की जो कट ऑफ है वो ऑल इंडिया कोटे से थोड़ी ज़्यादा रहती है, मेरिट थोड़ी ज़्यादा जाती है, इसलिए हो सकता है कि उसको कुछ खतरा हो जाए। तो सजेशन यही है कि आप ऑल इंडिया कोटा से आपको अगर सीट मिली है तो आप वहाँ पर उसको ज्वाइन कर लें। अगर कोई कैंडिडेट चाहता है कि मेरे काफ़ी ज़्यादा नंबर हैं और मैं राजस्थान में मेरे को सीट मिल जाएगी, उनके लिए अलग से न्यूज़ ये है कि वो अपनी सीट जो है रिजाइन कर सकता है एटीन्थ ऑफ नवंबर तक। एटीन्थ ऑफ नवंबर तक वो अपनी सीट को रिजाइन कर सकता है। तो ये डिटेल भी आपको स्क्रीन पर दिख रही है। तो ये बताने का सिर्फ यही मकसद था कि ऑल इंडिया कोटा स्टेट कोटे से अलग-अलग किस तरीके से लिस्ट, मेरिट लिस्ट रहती है, और अगर आप रिजाइन करना चाहते हो तो 18 नवंबर तक आप उसको रिजाइन कर सकते हो। तो ये सारा डिटेल आपको सामने है। तो आई होप आपको हर एक चीज़ समझ आ गई होगी रिवाइज शेड्यूल के बारे में। तो अगर वीडियो पसंद आया है तो इनको शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।